कौन है भारतीय इतिहास का सबसे अमीर शख्स? कौन है वो जो ऑल टाइम रहता है अमीर, जिसके आगे फीके पड़ जाते हैं बड़े बड़े दौलतमंद शख्स? बिल गेट्स, जेफ बेजोस जैसे लोग बन जाते हैं गरीब। आखिर क्या है उसका नाम? दुनिया के सबसे अमीर लोगों में Jeff Bezos, Elon Musk, Bill Gates, Larry Ellison, Gautam Adani, Mukesh Ambani जैसे दौलतमंदों का नाम लिया जाता है। प्रेजेंट में ये बेशक अमीर लोगों की लिस्ट में शुमार है, लेकिन अगर इतिहास के सबसे दौलतमंद लोगों की बात की जाए तो एक नाम के आगे ये कहीं नहीं ठहरते हैं। यहाँ तक कि मुगल सम्राट अकबर की Property भी जिसके सामने बहुत कम थी, वो नाम है mansa musa का। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक अफ्रीकी देश माली पर करीब 700 साल पहले शासन करने वाले mansa musa अकूत धन संपत्ति के मालिक थे। रिपोर्ट दावा करती है कि माली साम्राज्य के दिवंगत शासक mansa musa की संपत्ति की तुलना में आज के दौलतमंद कारोबारियों का धन कहीं नहीं ठहरता है। चौदहवीं सदी के पश्चिम अफ्रीकी शासक की संपत्ति सोने, नमक और जमीन पर बनी थी। इतिहासकारों के अनुसार मूसा पृथ्वी पर अब तक का सबसे अमीर इंसान है, उससे ज्यादा दौलत किसी के पास नहीं है। पश्चिमी अफ्रीकी साम्राज्य के नौवें सुल्तान mansa musa का असली नाम मूसा कीटा था। सत्तासीन होने से पहले वो बहुत अमीर माने जाते थे। उनका जन्म 1280 ईस्वी के आसपास कीता राजवंश में हुआ था। करीब बत्तीस साल की उम्र में 1312 ईस्वी में वो राजा बने। mansa musa का जन्म 1280 में हुआ था। माली साम्राज्य पर 1312 तक उसके बड़े भाई mansa अबू बकर ने राज किया। इसके बाद वो एक लंबी यात्रा पर निकल गए। तब mansa musa ने प्रथम बार गद्दी संभाली। आज के Mauritania, Senegal, Gambia, Guinea, Burkina Faso, Mali, Chad और नाइजीरिया तब मूसा की सल्तनत का हिस्सा हुआ करते थे। वहाँ सोने के बहुत बड़े-बड़े भंडार हुआ करते थे। उस दौर में सोने की मांग बहुत ज़्यादा थी और दुनिया का आधा सोना जो है वो मूसा के पास ही था। उन्होंने टिम्बकटू और गाओ जैसे शहरों को विकसित किया था जो अहम सांस्कृतिक केंद्र थे। वो मिडिल ईस्ट और अफ्रीकी से वास्तुकारों को लेकर आए थे जिन्होंने इन शहरों में इमारतों का डिजाइन बनाया। नेशनल ज्योग्राफिक का दावा है कि नमक और सोने के भंडार के खनन और हाथी दांत के व्यापार से उनकी संपत्ति बेतहाशा बढ़ी। मूसा ने 1324 से 1325 ईस्वी में मक्की की यात्रा की थी। यह उस समय की सबसे अनोखी यात्रा थी। ग्रेटेस्ट मीडिया ने मूसा के Mecca जाने को मानव इतिहास की सबसे असाधारण तीर्थ यात्रा कहा। मूसा के साथ Mecca जाने वालों में शाही अधिकारियों से लेकर ऊंट चालकों और दासों तक करीब साठ हजार पुरुष और महिला शामिल थे। ये सभी सिर से पैर तक फारसी रेशम और सोने के लिबास से सजे हुए थे। मूसा की दौलत का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि वो अपने साथ सौ ऊँटों पर सोना लादकर तोहफे के तौर पर Mecca ले गए थे। मूसा ने अपने राज्य के शहरों के फिर से निर्माण के लिए इस्लामी विद्वानों को बुलाया था। इन लोगों को वास्तुशिल्प के लिए उनके काम के लिए 200 किलोग्राम सोना दिया गया था।
मूसा ने अपने शासन के दौरान स्कूल, पुस्तकालय और मस्जिदें बनवाई। mansa musa को विरासत में अमीरी मिली थी, लेकिन उन्होंने माली को अफ्रीका का सबसे अमीर सल्तनत बनाया। सॉल्ट और गोल्ड के साथ साथ हाथी दांत से भी उनकी काफ़ी कमाई होती थी। 1324 में जब वो हज के लिए मिस्र होते हुए मक्का के लिए निकले तो इस यात्रा की चर्चा पूरी दुनिया में होने लगी। तब तक पश्चिम अफ्रीका के बाहर माली को कोई नहीं जानता था। अरब इतिहासकारों के मुताबिक उनके काफिले में हजारों लोग और दर्जनों ऊँट थे। हर ऊँट पर एक सौ छत्तीस किलो सोना लदा था। काहिरा में मूसा ने मिस्र के सुल्तान से मुलाकात की। उसके लोगों ने सोने को पानी की तरह बहा दिया। इससे मिस्र में अगले 12 साल तक सोने की कीमत गिरी रही। हज से लौटने के बाद मूसा ने अपने शहरों को नया रूप देना शुरू कर दिया। मस्जिदें और दूसरी पब्लिक बिल्डिंग्स बनाई गई। टिम्बकटू इस्लामी शिक्षा का प्रमुख सेंटर बनकर उभरा। पूरी दुनिया से इस्लामी विद्वान और वास्तुकार माली आए। उस दौर में माली की रुतबा दुनिया में अपने चरम पर पहुंच गया। मूसा की मृत्यु तेरह में हुई, लेकिन उसके बेटे साम्राज्य को चला नहीं पाए। इस तरह उनकी सल्तनत समय के साथ छोटे छोटे टुकड़ों में बट गई। आज माली दुनिया के सबसे गरीब देशों में से एक है। पिछले एक दशक से देश भूख और कुपोषण की समस्या से जूझ रहा है। साथ ही इस देश में पानी की भी बड़ी समस्या है। तेरह में सत्तावन साल की उम्र में मूसा की डेथ के बाद उनके बेटे उनके बेटे गद्दी पर बैठे, लेकिन वो अपने पिता की तरह कामयाब नहीं रहे और जल्द ही साम्राज्य कई हिस्सों में टूट गया। एक्सपर्ट्स का अनुमान है कि आज के समय से तुलना की जाए तो mansa musa की Property 400 से 500 अरब डॉलर या उससे भी ज्यादा होगी। भारतीय कारोबारी मुकेश Ambani की कुल संपत्ति इस साल अप्रैल में 116 अरब डॉलर थी, यानी वो Ambani से तकरीबन पांच गुना ज्यादा अमीर थे। तो आप सोच सकते हैं कि इनके आगे तो Ambani, Adani जैसे लोग कहीं नहीं टिकने वाले हैं। अब तो आपको पता चल गया होगा India's richest person in history कौन है।